जय जय श्री सीताराम। नाम और कथा। जब भी कोई विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है या भक्तों में ही कोई विनोद की स्थिति आती है तो यही बात कही जाती है कि नाम या कथा, नाम बड़ा या कथा, नाम से लाभ अधिक होगा या कथा से लाभ अधिक होगा। और दोनों ही स्थिति का जो निष्कर्ष है वो विवाद के साथ ही उत्पन्न होता है और विवाद के साथ ही पूर्ण हो जाता है। क्योंकि दोनों में से कहा जाए कि ये छोटा, ये बड़ा, ये कम, ये ज़्यादा, तो ये कोई कहने वाली बात नहीं होगी। जिस प्रकार नाम और राम जी दोनों एक हैं, उसी प्रकार राम जी का चरित्र और राम जी का नाम ये भी एक ही है। गोस्वामी जी जब मानस को लिखना प्रारंभ कर रहे हैं तो गोस्वामी जी ने प्रारंभ में ही कह दिया कि देखो ये जो मैं लिखने जा रहा हूं ये वास्तव में भगवान का नाम ही है। यही मैं रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। इस रामचरित में, इस रामचरित मानस में कुछ और नहीं है। जो सार है वो केवल भगवान का नाम है। कथा का सार नाम है। उसी प्रकार आप सभी ने एक कथा सुनी होगी, लोक कथा, कि सभी देवताओं की, देवी देवताओं के बीच जब सौ करोड़ जब रामायणों का विभाजन किया गया तो सब शंकर जी के पास पहुंचे और शंकर जी के पास पहुंच के सबने जब अपनी बात कही तो शंकर जी ने कहा कि ठीक है, फिर हम बंटवारा कर देते हैं। धरती, स्वर्ग और पाताल, तीन लोकों में भगवान की कथा का बंटवारा कर देते हैं। सब सहमत हो गए। शंकर जी ने तीन भाग करके सबको बांट दिया। अंत में शंकर जी के पास क्या बचा? दो अक्षर, राम। शंकर जी ने कहा कि भाई ये तो हमें भी चाहिए ना, कम से कम इतना तो पारिश्रमिक हमारा बनता है। तो सबने कहा ठीक है, दो अक्षर हैं, आप रख लीजिए। उन दो अक्षर केवल राम नाम को स्वीकार करते ही जितनी सौ करोड़ रामायण थी सब शंकर जी के मानस में स्वतः ही आ गई।
नाना भांति राम अवतारा, रामायण शतकोटि अपारा। तो नाम की श्रेष्ठता यहाँ पे भी है कि नाम से ही कथा है। लेकिन क्या केवल नाम लेना, नाम कीर्तन कर लेना, क्या यही पर्याप्त है? क्या नाम के लिए हम कथा को दूसरे नंबर पर रख सकते हैं क्या? दूसरे नंबर पर अर्थात ये कहें कि कथा की उपेक्षा कर सकते हैं क्या? जैसे कि आप लोगों के बीच अभी चल भी रहा है। क्या ऐसा सही है? शंकर जी से बड़ा राम नाम जपक कोई नहीं है ना? तुम पुनि राम राम दिन राती, सादा जप हूँ अनंग आराती। शंकर जी ने माता पार्वती को राम नाम को उपदेश भी किया। सहस नाम सम सुनि शिववाणी जप जी पिय संग भवानी। ऐसे राम नाम जपक शंकर जी हैं। वही शंकर जी जब माता सती को लेकर चले हैं ऋषि अगस्त के आश्रम में। राम कथा मुनि जब बखानी, सुनी महेश परम सुख मानी। शंकर जी का स्वागत कैसे किया? राम कथा मुनि बखानी। शंकर जी को राम जी की कथा सुनाई और कैसी बखानी, विस्तार से सुनाई। शंकर जी को क्या राम की, राम जी की कथा पता नहीं है? सौ करोड़ रामायण शंकर जी ने देखी है। तो शंकर जी को क्या राम जी की कथा पता नहीं है? सब पता है। लेकिन फिर भी फिर भी कथा के पीछे, कथा के प्रति फिर भी रुचि है। और कथा शंकर जी को इतनी पसंद आई कि कहे तो सुने तो रघुपति गुण गाता, कछु दिन तहां रहे गिरिनाथ। शंकर जी वहीं रुक गए। बोले, अब रोज रोज कथा सुनेंगे, रोज सत्संग होगा। कथा के बिना कहां जाएँ? जहाँ कथा है वहीं प्रभु है। जब माता सती का विवाह हुआ और दक्ष प्रजापति ने बाद में मना किया, फिर यज्ञ किया, शंकर जी का अपमान किया, शंकर जी को निमंत्रण नहीं दिया। माता सती वहाँ पहुँची हैं, शंकर जी के अपमान से क्षुब्ध हो गई और योग अग्नि में स्वयं को भस्मीभूत कर लिया। शंकर जी वहाँ से फिर संन्यास वेश में चले गए। संन्यास वेश में जा, जाने के बाद शंकर जी ने वो समय कहाँ बिताया? शंकर जी ने राम नाम के जपक हैं, चाहते तो समाधि लगा सकते थे ना। जब सती जी से रुष्ट हो गए थे, जब सती जी का त्याग कर दिया था मन ही मन, शंकर सहज स्वरूप सवारा, लाग समाधि अखंड अपारा, वैसी समाधि लगा लेते, लेकिन नहीं, समाधि नहीं लगाई। क्यों? क्योंकि अब यहाँ मन शांत नहीं है, मन में विषाद है, और विषाद को मिटाने का काम नाम नहीं करेगा। राम कथा सुंदर कर तारी, राम कथा सुंदर कथारी, संशय विहग उड़ावनहारी। सब प्रकार के संशय, हर्ष, उदास सबको नष्ट करने वाली राम कथा है। और इसलिए तब कछु काल मराल पुनि है धरित है कीन निवास, काकभुशुंडी जी के आश्रम में रहे। सादर सुनी रघुपति गुण पुनि आया हूं कैलाश। फिर वहां रह के शंकर जी ने राम जी की कथा सुनी। कितने बड़े नाम जापक हैं, लेकिन फिर भी जहां अवसर मिलता है, जहां जिस प्रकार से अवसर मिलता है, जैसा माहौल मिला, शंकर जी तुरंत कथा के लिए कि हाँ भाई कथा सुनेंगे। भगवान के निज सेवक गरुड़ जी, जब राम जी को नागपाश में बांध दिया गया और हनुमान जी नारद जी के साथ गए गरुड़ जी के पास, गरुड़ जी को समझाया, तो गरुड़ जी ने कहा कि ठीक है भाई, हो सकता है भगवान की कोई लीला हो, ठीक है चलते हैं आपके साथ। गरुड़ जी आए और आने के बाद जब भगवान के बंधन काट दिए तो गरुड़ जी के मन में संदेह हो गया, ये कैसी बात हुई भाई, जिनको बंधन में मैं, जिनके बंधन मैं काट रहा हूं वो जगत के बंधन कैसे काट सकते हैं। व्यापक ब्रह्म बिरज बागीसा, माया मोह पार परमीशा, सो अवतार सुनेउ जग माही, देखो सो प्रभाव कछु नाही। मैंने तो सुना था जो माया मोह से परे जो परब्रह्म परमेश्वर है, संसार में उनका अवतार हुआ है, लेकिन इनका बंधन मैंने काटा, मैंने देखो सो प्रभाव कछु नाही, इनका प्रभाव तो मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया। भगवान के निज सेवक हैं, फिर भी ये स्थिति है, है ना। भव बंधन ते छूटे ही न जपी जाकर नाम, नाम जप के जिसके बंधन छूट जाते हैं। खर्ब निशाचर बांधे नाग पास सोई राम, उन्हीं राम जी को बांध दिया, लेकिन फिर भी मन में शांति नहीं हुई। नाना भांति मन ही समझावा, प्रकटन ज्ञान हृदय भ्रम छावा, है ना। बहुत प्रकार से मन को समझा रहे हैं कि नहीं, लेकिन मन फिर भी नहीं मानना। अब मन जब नहीं मानना है तो फिर अब करें क्या। नाथ जी के पास गए। नाथ जी ने कहा कि देखो भाई, महामोह उपजा उल्तोरे मिटा ही न बेगी कहे खैर मोरे। आपके मन में यदि साधारण मोह की बात होती तो मेरे कहने से छूट भी जाता, लेकिन ये तो महामोह हो गया ना, भगवान की जो माया है उसने आपको बाँध लिया है। और भगवान की माया तो भाई मेरे तो बस का है नहीं। चतुरानन पर ही जाए वो खैर, आप ऐसा कीजिए, ब्रह्मा जी के पास जाइए। ब्रह्मा जी के पास गए तो ब्रह्मा जी को जब सारी बात बताई तो ब्रह्मा जी मन में सोचने लगे, मन महू कर करी विचार विधाता, माया बस कभी को गया था भाई जिनके वश से जो कुछ भी है संसार में सब माया के वशीभूत हो जाते हैं। और यहाँ तक कि हरि माया कर अमित प्रभाव विपुल बार जही मोही नचावा। भगवान की माया का प्रभाव तो ऐसा है, उसने बार बार मुझे भी नचाया है। संसार मैंने रचा है, लेकिन इस माया ने फिर भी मुझे नचाया है तो भाई अब मेरे कहे तो जाएगा नहीं। तब बोले विद गिरा सुहाई, जान महेश राम प्रभुताई। शाह शंकर जी राम जी के प्रभाव को जानते हैं। शंकर जी के राम, शंकर जी राम जी के प्रभाव को कैसे जानते हैं? किस आधार पर ब्रह्मा जी ने कहा? नाम प्रभाव जान शिवनी को। शंकर जी नाम के प्रभाव को जानते हैं, कालकूट फल दीन अमी को। तो जो नाम के प्रभाव को जानता है, वो आपका संदेह दूर कर सकता है, जो नाम के प्रभाव को जानने वाला है। ऐसे जो नाम के प्रभाव को जानने वाले शंकर जी हैं, वो शंकर जी भी कथा सुनने के लिए लायक रहते हैं कि किसी प्रकार भगवान की कथा मिल जाए। उन्हीं शंकर जी ने जब हनुमान जी के रूप में अवतार लिया तो प्रभु चैत सुने को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। राम जी के चैत्र सुनने के रसिया, बस राम जी का चैत्र मिल जाए। राम जी से वरदान लिया कि कलयुग में आप मुझे छोड़ के तो जा रहे हैं, लेकिन जहाँ जहाँ आपकी कथा होगी वहाँ वहाँ मैं उपस्थित हूँ। ऐसा मुझे वरदान दिया। कथा आपकी छूटनी नहीं चाहिए। आप भले ही चले जाओ धरती छोड़ के, आप जाना चाहते तो जाओ, आप बिल्कुल स्वच्छंद हो, स्वच्छंद गति ईश्वर, आप तो स्वच्छंद गति हो, आपको जाना चाहे आप जाओ, लेकिन आपकी गति भी कथा से बाधित हो जाती है। जहाँ कथा होती है वहाँ आप होते ही होते हो, इसलिए जहाँ आपकी कथा हो वहाँ मेरा होना आवश्यक है। और वही कथा के प्रेमी हनुमान जी कीर्तन के कितने बड़े प्रेमी हैं। हनुमान जी कीर्तन के कोई साधारण प्रेमी हैं क्या? हनुमान जी से बड़ा भजनानंदी नहीं होगा दूसरा कोई। जैसे हनुमान जी को भजन प्रिय है, ऐसा किसी को प्रिय नहीं है। यत्र यत्र रघुनाथ कीर्तनम तत्र तत्र कृतमस्त कांजलन। जहाँ जहाँ भगवान श्री रामचंद्र जी के नाम का कीर्तन होता है, वह हनुमान जी की मुद्रा कैसी होती है? नेत्रों में अश्रुधार बह रही है और दोनों हाथ जोड़े हुए हैं, मस्तक झुकाए हुए हैं। ऐसा भगवान की कीर्तन का हनुमान जी आनंद लेते हैं।
तो कथा और कीर्तन दोनों में लेश मात्र भी अंतर नहीं है। हाँ, जो मन में संदेह हो जाए, कोई विषाद हो जाए, माया घेर ले, तो वहाँ पे नाम से निवृत्ति नहीं हुई है। आप कोई भी चरित्र उठा के देख लीजिए, वहाँ फिर नाम से निवृत्ति नहीं हुई है। वहाँ आवश्यक हुआ है, आवश्यकता हुई है भगवान की कथा की। शंकर जी के कहने पर माता पार्वती भी राम राम करने लगी थी, लेकिन फिर भी माता पार्वती ने कहा ना कि अब पिछले जन्म में जो मुझसे अपराध हुआ था उस अपराध को क्षमा कीजिए और मुझे राम जी की कथा सुनाइए, मुझे राम जी की कथा सुनाइए, अब मैं राम जी की कथा सुनना चाहती हूँ। तो शंकर जी बड़े प्रसन्न हो जाते हैं और संपूर्ण राम जी की कथा माता पार्वती को सुनाते हैं। तो कथा की तो महिमा अनंत है। भगवान की भक्ति के लिए कहा गया है कि बिनु विश्वास भक्ति नहीं ते बिनु द्रव न राम। राम कृपा बिनु सपनो जीवन लह विश्राम। तो बिनु विश्वास भक्ति नहीं, ये विश्वास कहाँ से उत्पन्न होगा? ये विश्वास उत्पन्न होगा भगवान का चरित्र सुनने से। ये विश्वास उत्पन्न होगा भगवान की कथा सुनने से। राम चरित्र जे सुनत अगाही रस विशेष जाना तिन नाही। जो कहे ना, हाँ ठीक, राम जी कथा, अच्छा ठीक ठीक, बस बस, कथा यहीं रोकते हैं, दूसरा काम करेंगे। तो भाई रस विशेष जाना तिन नाही, फिर उसने फिर राम जी की कथा के रस को जाना नहीं। माता पार्वती क्या कहती हैं? धन्य धन्य मैं धन्य पुरारी, सुने वो राम गुण भव भयहारी। मैंने राम जी के चरित्र सुने हैं जो इस संसार भव भय हारी, इस संसार के भय को नष्ट करने वाले हैं और भगवान के चरणों में विश्वास और प्रेम प्रदान करने वाले हैं। वो कथा मैंने आपसे सुनी है। यही तो संदेह था ना गौरी जी के मन में, महामोह उपजा उतोरे। लेकिन वही वही गौड़ जी जब काकभूषुंडी जिससे भगवान की कथा सुन लेते हैं तो वही कहते हैं कि आपकी कृपा से मेरे सारा संदेह की निवृत्ति हो गई, मेरा ज्ञान दूर हो गया। कब? जब भगवान की कथा को सुना। नहीं तो भगवान के चरित्र सुने बिना कौन है जिसको मोह, जिसको माया मोह नहीं सकती?
है ना? महिमा नाम रूप गुण गाथा, राम जी की महिमा, नाम, गुण, सकल अमित अनंत रघुनाथा, अनंत है। निज निज मति मुनि हरि गुण गावही, निगम शेष शिव पारा ना पावही। किसके लिए कहा गया? भगवान की कथा के लिए कि सबने अपने अपने अनुसार गाया है, लेकिन फिर भी निगम शेष शिव पार न पावही, फिर भी भगवान की चरित्र से कोई पार नहीं पा सकता। ऐसा भगवान का चरित्र है। और भगवान के चरित्र को सुनने से ही भगवान के नाम में विश्वास उत्पन्न होता है। आज आप राम नाम करते हैं, कीर्तन करते हैं, वो किसके कारण, किस लिए? सिर्फ इसीलिए ना क्योंकि आपने भगवान के चरित्र को सुना। किसके माध्यम से सुना, कहाँ सुना, किस प्रकार से सुना, वो बात बात की है, वो विचारणीय नहीं है। आपने कहीं तो सुना, हाँ ये राम जी हैं। आज आपके सामने किसी के भी, जैसे अब अरब देश हैं, है ना, या मिस्र हैं, अब वहां के किसी देवी देवता का नाम आपको ले लिया जाए कि अमुक अमुक देवता है, तो आपको समझ में आएगा अच्छा कौन कैसा, कोई कहे नहीं आपको इनका नाम लेना चाहिए, ये बड़े अच्छे थे। आप क्या हमारी जानना पहचान हम क्या समझें, हम नहीं जानते। तो जानने के लिए क्या है, जानने का माध्यम कथा है। उसी प्रकार राम जी का नाम आपने लिया तो किस लिए, क्यों? क्योंकि आपने राम जी के चरित्र को जाना, राम जी को जाना। तो माध्यम तो कथा है ना भगवान की। तो भगवान की कथा कभी नहीं छूटनी चाहिए, भगवान की कथा कभी नहीं छूटनी चाहिए। भाववश भगवान सुख निदान करुणा भवन, तजी ममता मदमान भजिए सदा सीता राम। सदा भगवान का राम राम को, सीता जी जो पति हैं, राम जी हैं, उनका गुणगान करना चाहिए। जैसे गरुड़ जी प्रसन्न हो गए, भगवान की कथा ही तो सुन के प्रसन्न हो गए। भगवान के धाम में रहते हैं, भगवान के संग रहते हैं, भगवान का नाम जपते हैं। गरुड़ जी के पंखों से वेदों की ऋचाओं का गायन होता रहता है। ऐसे गरुड़ जी हैं और उनको भी मोह ने पकड़ लिया, उनको भी मोह ने पकड़ लिया। तो निवृत्ति कैसे हुई? निवृत्ति का नाम, निवृत्ति का जो माध्यम है, केवल और केवल भगवान की कथा है।
ना? केवल भगवान की कथा है, दूसरा और कोई मार्ग नहीं है। नाम ले रहे हैं वो ठीक है, लेकिन भगवान में प्रेम, भगवान में प्रेम, भगवान के चरित्र से प्रेम, भगवान के चरित्र से प्रेम, वो किस, वो कैसे होगा? जब भगवान की कथा सुनेंगे तब, जब भगवान की कथा सुनेंगे तब होगा। तो इसलिए जितना हो, ऐसा नहीं है कि आप कीर्तन कर रहे हैं तो आप भगवान की जो कथा है उसका आदर नहीं करेंगे, नहीं, कीर्तन अपनी जगह है, लेकिन भगवान की जो कथा है, भगवान का चरित्र है, वो अपनी जगह है। राम राम कीजिए, नाम जप कीजिए, लेकिन साथ में ये भी कहा जाता है कि कम से कम दिन में पांच चौपाई, आठ चौपाई, दस चौपाई, एक चौपाई, दो चौपाई, है ना, एक दोहा, दो दोहा, कम से कम भगवान की कथा का कीर्तन, भगवान की कथा का गायन करना चाहिए, भगवान की कथा का श्रवण करना चाहिए। भक्तमाल क्या है? भगवान के चरित्र ही तो है जो भगवान ने भक्तों के साथ किए हैं। भगवान ने भक्तों के साथ जो लीलाएं की हैं वही तो भक्तमाल है। देखिए भक्तमाल की कैसी महिमा है। तो कथा और कीर्तन ये सदा साथ रहने चाहिए, क्योंकि नाम ही कथा है और कथा ही नाम है। दोनों में कोई अंतर नहीं है, कोई भेद नहीं है। इसे कहते हैं ना भक्त कि राम राम करें कि सीता राम करें, दोनों में कोई अंतर नहीं है, लेश मात्र भी, लेश मात्र भी कहते हैं ना, सौ में से सौ वैसा है, point zero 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 one percent का भी अंतर नहीं है। तो उसी प्रकार नाम और कथा दोनों में कोई अंतर नहीं है। नाम में जो लगने का माध्यम है वो कथा है। कथा के द्वारा ही नाम में विश्वास उत्पन्न होता है, कथा के द्वारा ही भगवान के चरणों में प्रेम होता है। अन्यथा मिला ही न रघुपति बिना अनुराग, वो बिना अनुराग के मिलता ही नहीं है कि ये जोग जब ज्ञान विराग, कुछ कर लो, और वो अनुराग, वो प्रेम, उसका माध्यम केवल भगवान की कथा है, भगवान के चरित्र है। विभीषण जी की शरणागति का आप सभी ने प्रसंग सुना होगा ना। विभीषण जी लंका में रह के राम राम करते थे, लेकिन राम जी के पास जाने का कभी साहस नहीं किया। ठीक है, क्या विभीषण जी को पता नहीं था? ब्रह्मा जी ने तो पहले ही बता, बता दिया था कि रघुकुल में भगवान का अवतार होगा, राम रूप में होगा, आपको भगवान की भक्ति का वरदान दे दिया। खूब राम राम करते थे। क्या कभी जा नहीं सकते थे भगवान के दर्शन के लिए? जा सकते थे, कभी नहीं गए।
है? क्योंकि राम राम तो करते थे, लेकिन भगवान का चरित्र कभी नहीं जाना था, भगवान का स्वभाव कभी नहीं सुना था। भगवान कैसे हैं, कैसा उनका स्वभाव है, भक्तों से कैसा स्नेह करते हैं, उनके अवतार में कैसी उनकी लीला है, कुछ नहीं। लेकिन वही जब हनुमान जी पहुँचते हैं, हैं, और जो राम जी का चरित्र है, राम जी की कथा है, सब सुनाते हैं, तब जाके विभीषण जी के मन में विश्वास होता है कि हाँ, अब भगवान की शरण में जाना चाहिए, अब वो मुझे स्वीकार कर लेंगे। तब जब शरण में जाते हैं तो क्या कहते हैं, श्रवण सुजस सुनी आयो प्रभु भंजन भववीर, ताहि ताहि आरती हरण शरण सुखद रघुवीर। मैं आपका श्रवण सुजस सुनी आया हूं, मैं आपका सुयस सुन के आया हूं कि आप शरण में आने वाले के अपराध नहीं देखते, शरणागत को स्वीकार करते हैं चाहे जैसी परिस्थिति में हो। त्राहि त्राहि आरण आरति हरण शरण सुखद रघुवीर, जो आपकी शरण में होता है उसको आप सुख प्रदान करने वाले हैं। पहले क्यों नहीं आए? पहले भी तो राम राम करते थे, नहीं आए, विश्वास ही नहीं हुआ, हिम्मत ही नहीं हुई। कब हुआ विश्वास? जब भगवान का चरित्र सुना। क्योंकि बिनु विश्वास भक्ति नहीं ते ही बिन द्रव्य न राम। इसलिए नाम और कथा दोनों का अपना अपना महत्व है, दोनों अपने अपने स्थान पे हैं और दोनों को एक भक्त को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, कभी कम कभी ज्यादा भी नहीं सोचना चाहिए। जैसे आप लोगों का दो घंटे का है ना, एक घंटा पौन घंटा आधा घंटा लगभग भगवान की कथा, एक घंटे का कीर्तन, आधे घंटे कथा, एक घंटे का कीर्तन। कभी ऐसा भी हो जाए ना कि एक घंटा कथा हो जाए, आधे घंटे कीर्तन हो जाए, तो भी कोई बात नहीं है, बराबर है, एक ही बात है। मैंने भी देखा था आप सभी का ग्रुप में जिस प्रकार से चल रहा था, तो मुझे लगा इस तरीके से बोलना सही नहीं है। शाम के समय समझाने का एक प्रयास कर लेंगे, बाकी जैसी रघुनाथ जी की इच्छा। ठीक है, तो आज के लिए यहीं विश्राम देते हैं। जय जय श्री सीताराम।